Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आप सभी का आज के लाइव क्लास में। और सबसे पहले सॉरी कि क्लास स्टार्ट करने में लेट हो गया, कुछ टेक्निकल इश्यूज थे, चलिए रिमूव कर लिया गया है। और बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने पेशेंस के साथ इंतज़ार किया। ओके, चलिए तो आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत छोटा सा चैप्टर है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मैं आगे डिस्कस करूंगा आपको किस तरह से इंपॉर्टेंट है, क्या यूज है इसका। तो अगेन आप सभी का स्वागत है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। इंतजार था क्लास का, क्या करोगे, कुछ ऐसे रीज़न हो गए, कुछ ऐसे रीज़न हो गए। चलिए खैर आप लोग समझ जाते हैं, मुझे मालूम है। तो विद्युत चुंबकीय तरंग स्टार्ट करें, ऐसे भी क्लास थोड़ा सा लेट हो गया तो क्लास स्टार्ट करें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। देखो मैं सबसे पहले आपको इस चैप्टर का थोड़ा इंपॉर्टेंस एक्सप्लेन कर दूं। तरंग के बारे में आप लोग को पहले से पता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हिंदी में बोलते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग, हिंदी में बोलते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग। विद्युत चुंबकीय तरंग, और शॉर्ट फॉर्म में हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, ईएमडब्ल्यू। सबसे बढ़िया नाम है इसका ईएमडब्ल्यू। हम लोग physics के फील्ड के लोग जब ईएमडब्ल्यू बोलते हैं तो हर कोई समझ जाता है कि किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। विद्युत चुंबकीय तरंग। देखिए हम इलेवेंथ क्लास में तरंग के बारे में पढ़े थे, इलेवेंथ क्लास में हम लोग तरंग के बारे में पढ़े थे। एक्चुअल में वेव क्या होता है, ऊर्जा संप्रेषण का या ऊर्जा को स्थानांतरित करने का एक तरीका होता है। मतलब एक्चुअली जब हम एनर्जी को एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन पर ले जाते हैं या ट्रांसफर करते हैं तो वो हमारा क्या होता है, वेव के द्वारा संपन्न होता है, वेव के द्वारा होता है। और वेव के हमारे पास बहुत सारे टाइप्स हैं, ठीक है। वेव के पास हमारे पास वेव वेव के हमारे पास बहुत तरह से बहुत प्रकार हैं। जैसे आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा कि यांत्रिक तरंग होता है, ध्वनि तरंग होता है, प्रकाश तरंग होता है, इस तरह से बहुत से तरंगों के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। अब इसमें एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जैसे ध्वनि तरंग है, प्रकाश तरंग है या यांत्रिक तरंगे हैं, मैकेनिकल वेव्स हैं, ये हमको नेचर में मिलता है। लेकिन आज जो तरंग हम पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, एक्चुअल में इन तरंगों को उत्पन्न किया गया। ये आर्टिफिशियल वेव्स हैं। इन तरंगों को वैज्ञानिकों ने उत्पन्न किया, प्रयोगशाला में इसको बनाया। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आज हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों की सहायता से ही हम क्या करते हैं, संचार प्रणाली को संचालित करते हैं। हमारे पास जो कम्युनिकेशन का सिस्टम होता है, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का, जैसे मैं आपके साथ जो बात कर पा रहा हूं या आप हमारा वीडियो जो आप देख पा रहे हो, वो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के कारण ही हो पा रहा है, ये आपको पता है। और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का जो सिस्टम है वो कंप्लीटली विद्युत चुंबकीय तरंगों पर ही बेस्ड होता है या विद्युत चुंबकीय तरंगों पर आधारित होता है। तो आप समझ सकते हैं <coughs> आप समझ सकते हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंगों का कितना इंपॉर्टेंस है। माने यदि हमारे पास विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं होता तो हम लोग क्या करते, जो संचार प्रणाली है या जो हमारा कम्युनिकेशन का सिस्टम है उसको हम संचालित नहीं कर पाते। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि जब विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न किया गया, बनाया गया, तो किस प्रोसेस के द्वारा बनाया गया। वास्तव में बहुत से वैज्ञानिकों ने इसके लिए आ, अपना योगदान दिया, लेकिन इसका बेसिकली क्रेडिट जाता है मैक्सवेल को। आगे हम पढ़ेंगे मैक्सवेल के विद्युत चुंबकीय तरंगों के सिद्धांत को पढ़ेंगे। तो मैक्सवेल ने प्रॉपर इसका स्टडी किया, पहले हर्ट्ज ने किया, हमारे इंडियन साइंटिस्ट जेसी बोस ने भी इस पर वर्क किया और रेडियो ट्रांसमिशन का उन्होंने एक छोटा सा ट्रांसमिशन भी कराया था कलकत्ता में। और कई जगह तो इस तरह भी पढ़ने को मिलता है कि उन्होंने मार्कोनी से पहले रेडियो ट्रांसमिशन कर लिया था, लेकिन चूंकि उस समय अंग्रेजों का शासन था हमारे देश में, तो उनका जो ये डिस्कवरी है वो प्रॉपर आगे नहीं जा पाया और क्रेडिट मिला मार्कोनी को, ऐसा भी कहा जाता है। लेकिन वो सब अलग मैटर है, डिस्प्यूटेड मैटर है, उस पर कई तरह के मत हैं। तो जेसी बोस ने भी रेडियो ट्रांसमिशन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की सहायता से किया था। क्लियर? तो चले हम देखें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को पढ़ने से पहले हमको एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, वो है विस्थापन धारा, डिस्प्लेसमेंट करंट। या डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होता है, मैंने उसका डेफिनेशन भी यहाँ पर लिख दिया है। डिस्प्लेसमेंट करंट को समझने में बहुत से स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होता है, यह मैंने अनुभव किया है। तो एक्चुअल में डिस्प्लेसमेंट करंट हिंदी में बोलते हैं विस्थापन धारा। विस्थापन से ही आपको पता है कि विस्थापन होना मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। तो डिस्प्लेसमेंट करंट एक्चुअल में होता क्या है, यहां पर मैक्सवेल ने अपने प्रयोगों में यह देखा, अपने प्रयोगों में मैक्सवेल ने पाया कि मान लो अपने पास इस तरह से कोई सर्किट हो और इस सर्किट में हम इस तरह से मान लो इसमें हम करंट फ्लो करा रहे हैं और करंट फ्लो कराने के लिए यहाँ पर हमने सपोज एक कैपेसिटर लगाया है। कैपेसिटर के दो प्लेट हैं, दूर दूर बना देता हूँ मैं यहाँ पर। मान लो हमने किसी सर्किट पर कैपेसिटर लगाया हुआ है, मतलब संधारित्र लगाया हुआ है ना, क्या लगाया हुआ है, संधारित्र। ये मान लो हमारे पास संधारित्र के दो प्लेट हैं, कुछ बड़ा प्लेट बना देता हूं यहाँ पर मैं। ये कैपेसिटर के टू प्लेट हैं और जब इसमें हम करंट फ्लो कराते हैं, जब इसमें हम करंट फ्लो कराते हैं तो इसके प्लेट क्या होते हैं, आवेशित होते हैं। यहाँ पर सपोज हम ये बैटरी लगा दिए और ये जब इस पर करंट फ्लो कराया जाता है तो प्लेट आवेशित होते हैं और प्लेट आवेशित होने के बाद सपोज इसमें प्लस चार्ज सेपरेट हो गया और यहाँ पर माइनस चार्ज सेपरेट हो गया इस तरह से। तो प्लेटों के आवेशन के कारण क्या होता है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होता है और इलेक्ट्रिक फील्ड में चेंजेस के कारण यदि विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन हो तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर वैज्ञानिकों ने यह देखा कि इस एरिया में कुछ विद्युत फ्लक्सों में भी परिवर्तन होता है। तो इस एरिया पर में जो विद्युत फ्लक्सों में परिवर्तन होता है, इस विद्युत फ्लक्सों में परिवर्तन के कारण यहाँ पर विद्युत फ्लक्स में परिवर्तन होता है। और आपको ये बात पता है कि जब कभी विद्युत फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा, ये फैराडे ने बताया था कि कभी भी विद्युत फ्लक्सों में या विद्युत बल रेखाओं की संख्या में जब परिवर्तन होता है तो वहां पर विद्युत वाहक बल या धारा उत्पन्न होता है। इस प्रकार से यहां पर देखा गया कि कैपेसिटर के प्लेट जब आवेशित होते हैं तो कैपेसिटर के प्लेट के आवेशित होने के कारण वहां पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होता है और इलेक्ट्रिक फील्ड में क्या होता है, फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है और इन फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन के कारण वहां पर करंट डेवलप हो जाता है और इसी करंट का नाम दिया गया विस्थापन धारा। इस प्रकार से हम उसका टू द पॉइंट डेफिनेशन क्या लिख सकते हैं, देखो विस्थापन धारा वह धारा है जो समय के साथ विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन अर्थात वैद्युत फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होता है। यह क्या कहलाता है, डिस्प्लेसमेंट करंट कहलाता है। अभी हम इसके लिए फार्मूला भी डिराइव करेंगे। तो इस प्रकार से डिस्प्लेसमेंट करंट कहलाता है और डिस्प्लेसमेंट करंट को यदि हम फार्मूला के फॉर्म में लिखें तो I D, I D से प्रदर्शित करते हैं और epsilon naught I D, D for displacement, तो I D equal to होता है epsilon naught D phi E upon D T. ये इसका फार्मूला है, D phi E upon D T, ये इसका फार्मूला है। अभी हम इस फार्मूला को डिराइव भी करेंगे, मतलब इसको प्रूव भी करेंगे। ये विस्थापन धारा का ध्यान से समझना, बोर्ड एग्जाम में विस्थापन धारा आपको पूछा जा सकता है और यहाँ पर विस्थापन धारा को समझने में बहुत लोग परेशानी महसूस करते हैं, ये मेरा एक्सपीरियंस मुझे मालूम है। तो बहुत ध्यान से समझना, यदि किसी को कोई डाउट हो तो मैं आपके कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, आप मुझे दोबारा पूछ सकते हैं कि ये क्या होता है। एक बार मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से आप बोर्ड में डेफिनेशन को देखो।
कि विस्थापन धारा वह धारा है जो समय के साथ विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन, समय के साथ जब विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन होता है तो इस विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन के कारण जो धारा उत्पन्न होती है उसे हम क्या कहते हैं, विस्थापन धारा कहते हैं। क्लियर? कोई प्रॉब्लम यहां तक? ओके, अब हम करते हैं इसको प्रूफ। ये जो फार्मूला मैंने यहां पर लिखा है इस फार्मूला को हम आगे प्रूफ करेंगे, ठीक है। जो फार्मूला हमने लिखा है उसको विस्थापन धारा को प्रूफ करेंगे। तो देखो, विस्थापन धारा को प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की सहायता से हम उसको प्रूफ करेंगे, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता या विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन के कारण ही विस्थापन धारा उत्पन्न होता है। तो E इक्वल टू विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर क्या होता है, सिग्मा अपान एप्सिलॉन not. ये फार्मूला हमको कहाँ से मिला? आपको मालूम है कि हमने गास थ्योरम का जब एप्लीकेशन पढ़ा तो गास थ्योरम के एप्लीकेशन में हमने जो समांतर जो आयताकार प्लेट होता है उसके लिए sigma point two epsilon naught formula होता है। लेकिन जब हम दो समांतर प्लेट यूज करते हैं तो दो समांतर प्लेट के बीच में यहाँ पर कैपेसिटर दो समांतर प्लेट होता है, एक लेफ्ट साइड में एक राइट साइड में। तो संधारित्र क्या होता है, दो समांतर प्लेट होता है, तो दो प्लेट होने के कारण उसके बीच में जो क्षेत्र की क्षेत्र निर्मित होता है, ये सब आप कैपेसिटर वाले चैप्टर में पढ़े हो, तो वो होता है सिग्मा अपान एप्सिलॉन not. तो सिग्मा अपान एप्सिलॉन not इसका फार्मूला हो जाएगा। दैट इंप्लाइज, आगे हम यदि इसको सॉल्व करें तो E इक्वल टू विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर क्या हो जाएगा। अब सिग्मा क्या है यहाँ पर, घनत्व है, आवेश घनत्व है, और आवेश घनत्व का मान कितना होता है, आवेश बटे क्षेत्रफल होता है। आवेश घनत्व का जो मान होता है वह आवेश बटे क्षेत्रफल होता है। तो इसका मान यदि हम यहाँ पर पुटअप करें तो आवेश को हमने Q ले लिया और क्षेत्रफल को A, तो आवेश घनत्व बराबर आवेश बटे क्षेत्रफल और इंटू क्या हो जाएगा, ये एप्सिलॉन not हो जाएगा। इस प्रकार से E इक्वल टू ये हो जाएगा phi upon A into epsilon naught. ध्यान से समझना है इसका डेरिवेशन की स्टेप को। अब Q को मैं इसके अपान को इधर ट्रांसफर कर दिया तो दैट इक्वल टू हो जाएगा epsilon naught into E into A. That implies, अब आगे हम देखें तो यहाँ पर Q इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है, Q इक्वल टू हो जाएगा ये एप्सिलॉन not, और ये जो आप देख रहे हो यह क्या होता है, फ्लक्सों की संख्या के लिए फार्मूला होता है, मतलब phi equal to E D S cos theta होता है। तो यहाँ पर तो थीटा जीरो हो जाएगा क्योंकि दोनों पैरेलल प्लेट है, तो कास जीरो वन हो जाता है। कास जीरो वन होने के कारण फ्लक्सों की संख्या जो होगा फाई ई, वो ई इंटू एस के बराबर होगा। तो ये यहाँ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है और ए क्या है, क्षेत्रफल है। E into S, S for surface area होता है, लेकिन यहाँ पर हमने क्षेत्रफल को ए लिया है तो ई इंटू ए के बराबर होगा। इस प्रकार से हम इसको क्या लिख सकते हैं, ई इंटू ए को लिख सकते हैं फाई ई, ये फाई ई लिखा जा सकता है।
अब चूंकि हमको धारा ज्ञात करना है, देखो यहाँ पर हमारा फार्मूला क्या है, I D, D for displacement. तो जब आवेश को हमको धारा बनाना होता है तो हम क्या करते हैं, हम उसको समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम उसको समय के सापेक्ष अवकलन कर दें तो क्या हो जाएगा, देखो अब हम इसको समय के सापेक्ष अवकलन कर दें यहाँ पर, तो डिफरेंशिएट यहाँ पर लिख देता हूं t के सापेक्ष, t के सापेक्ष अवकलन करने पर, t के सापेक्ष अवकलन करने पर यदि हम इसको t के सापेक्ष अवकलन कर दें, समय के सापेक्ष इसका अवकलन कर दें, तो लेफ्ट साइड में क्या हो जाएगा, ये होगा dq बटे dt, dq बटे dt equal to right side में क्या हो जाएगा, d by D T under bracket epsilon naught into phi E, epsilon naught into phi E, ये हो जाएगा। दैट इंप्लाइज आगे जब इसको सॉल्व करें तो आपको मालूम है कि जब आवेश का समय के सापेक्ष अवकलन होता है, आवेश को जब हम समय के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो क्या बन जाता है, वो धारा बन जाता है। तब हम इसको कहेंगे करंट I और ये डी, चूंकि यह डिस्प्लेसमेंट करंट है तो हमने डी लिख लिया। अब एप्सिलॉन नॉट कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, तो अंदर हम लिखेंगे d phi E upon D T, और ये विस्थापन धारा का फार्मूला होता है, ये विस्थापन धारा का फार्मूला होता है। ये जो मैंने आपको पहले बताया था ये डिस्प्लेसमेंट करंट, ये प्रूफ हो गया। तो ये इसकी परिभाषा है जो मैंने यहाँ पर बोर्ड में लिख दिया है। ये परिभाषा आप नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो। विस्थापन धारा वह धारा है जो समय के साथ विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन अर्थात वैद्युत फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है। और ये इसका डेरिवेशन है। तो ये टॉपिक आप अच्छे से तैयार कर लो। बहुत बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट इसको ठीक से नहीं करते, बुक में कंटेंट्स नहीं मिलता ठीक से, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको पूरा डेफिनेशन के साथ बता दिया। ओके, क्लियर सबको? विस्थापन धारा समझ में आ गया भाई सबको? लक्ष्य कोचिंग, आपने चैप्टर सेवन नहीं पढ़ा है तो चैप्टर को आप रिवाइज कर लो। देखो एक चीज ध्यान में रखना, हमारा सिलेबस बहुत आगे चल रहा है। अभी हम देखो पहुंच गए हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में, अभी जुलाई चल रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि हमारा जो शेड्यूल है या हमारी जो प्लानिंग है, हमने अप्रैल से क्लास स्टार्ट कर दिया है और बिल्कुल प्रॉपर स्पीड से चल रहा है। हमने स्टार्टिंग में आपको कहा था 95 प्लस बोर्ड एग्जाम में टारगेट 95 प्लस हमारा मोटो है, और ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब हम बोर्ड एग्जाम से कम से कम 2-3 महीना पहले कोर्स पूरा कर लें और अच्छे से एक बार रिवीजन और एक बार हम वन शॉट रिवीजन कर लें।
तो हम उस टारगेट तक पहुंच पाएंगे। तो कोर्स कंप्लीट होने के बाद इमीडिएट हम रिवीजन स्टार्ट कर देंगे, और रिवीजन स्टार्ट करेंगे तो फिर आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा, और बाद में हम आपको एग्जाम के टाइम में वन शॉट भी आपको प्रोवाइड कराएंगे। इसलिए जो स्टूडेंट लेट में क्लास ज्वाइन किए हैं कोई टेंशन का जरूरत नहीं है, आप पीछे के टॉपिक के हमारे प्लेलिस्ट से वीडियो देखते रहिए। इतने इतने वीडियो है हमारे तो सब तो आप देखते रहिए। इस चैप्टर के बाद तो हम ऑप्टिक्स स्टार्ट कर देंगे, इसके बाद हम प्रकाश स्टार्ट कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे, जिसमें अपवर्तन, परावर्तन, वर्ण विक्षेपण ये सब पढ़ा जाएगा। ठीक है, क्लियर आ गया समझ में आपको? चलिए अब हम यहाँ पर स्टार्ट करें। मेन जो चैप्टर का हमारा टॉपिक है वो है विद्युत चुंबकीय तरंग। तो पहले मैं आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में थोड़ा सा आउटलाइन बता दूं, फिर सिस्टमेटिक हम उसके बारे में पढ़ेंगे। विद्युत चुंबकीय तरंग, इसके बाद इसका डेफिनेशन, प्रॉपर्टी सब मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट बता दूंगा। विद्युत चुंबकीय तरंग नाम से स्पष्ट है कि इसमें विद्युत विद्युत और चुंबक के तरंग को सम्मिलित किया गया है। मतलब एक्चुअल में हुआ क्या, सबसे पहले इसमें हर्ट्ज ने सबसे ज्यादा एक्सपेरिमेंट किया, लेकिन क्या करें, किस्मत की भी बात होती है। हर्ट्ज ने सारा काम किया, 90% तक उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट को सक्सेस तक पहुंचा दिया, लेकिन फाइनली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को बनाने में कामयाब हुए मैक्सवेल। इसलिए ध्यान रखना कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को मैक्सवेल नामक साइंटिस्ट ने बताया। कई बार एग्जाम में पूछ देता है कि किसने बनाया सबसे पहले, तो मैक्सवेल नामक साइंटिस्ट ने बताया। तो मैक्सवेल को क्या इसका आविष्कारक माना जाता है, इस पे इसका खोज खोजकर्ता माना जाता है कि मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय तरंग बनाया। किस तरह से बनाया, नाम से स्पष्ट है। उन्होंने क्या किया, एक डिवाइस की सहायता से इलेक्ट्रिक वेव्स और मैग्नेटिक वेव्स, मतलब विद्युत तरंग और चुंबकीय तरंग, ये विद्युत और चुंबकीय दोनों तरंगों को उन्होंने अध्यारोपित कराया, मतलब सुपर इंपोज कराया। अध्यारोपित, सुपर इंपोज कहते हैं इंग्लिश में अपन उसको। अध्यारोपण का मतलब होता है उनको मिलाना। जब दो या दो से अधिक तरंगों को हम किसी माध्यम में मिक्सअप करते हैं, मिलाते हैं, तो इस घटना को हम अध्यारोपण कहते हैं। तो उन्होंने विद्युत तरंग और चुंबकीय तरंग को क्या किया, अध्यारोपित कराया, और दोनों के मिलने से जो एक नया तरंग बना उसको क्या बोला गया, विद्युत चुंबकीय तरंग बोला गया। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह रही कि ये ज्यावक्री दोलन के द्वारा इनको मिलाया गया, मतलब दोनों का जो वेव था वो साइनोसोडियल बोलते हैं, मतलब ज्यावक्री मतलब साइन ग्राफ, और दोनों के मिक्स होने के बाद जो ट्रेवलिंग का डायरेक्शन था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का, ये दोनों के परस्पर लंबवत था। ये ग्राफ की सहायता से आप यहाँ पर समझ सकते हो। सबसे पहले मैं ग्राफ से आपको एक्सप्लेन कर दूं, उसके बाद तो सिस्टमेटिक मैं उसको आपको कुछ स्लाइड की सहायता से भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर देखो एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये ले लिया मैंने जेड एक्सिस। ये तीसरा अक्ष है जो कि यहाँ पर जेड एक्सिस है। बहुत ध्यान से यहाँ पर समझना आप इसको। अब हम यहाँ पर देखें कि एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस में किस किस तरह से हम इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो पहले मैं अलग अलग कलर्स उसको मैं शो कर देता हूं ताकि आपको पता चले कि कौन सा इलेक्ट्रिक वेव्स है और कौन सा मैग्नेटिक वेव्स है। तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वेव्स को क्या गया, मिक्सअप किया गया। तो एक्स एक्सिस में हम इलेक्ट्रिक वेव्स को ले लेते हैं और वाई एक्सिस में मैग्नेटिक वेव्स को ले लेते हैं, ताकि हम उसको आपको ग्राफ में बराबर बता। इसको मैं जेड ले रहा हूं, जनरली हम इसको एक्स लेते हैं, लेकिन यहां पर मैं इसको जेड एक्सिस ले रहा हूं। ग्राफ को प्रॉपर शो करने के लिए जेड एक्सिस है, यहां से मैं शुरू करता हूं, ये सपोज एक्स एक्सिस है और ये सपोज वाई एक्सिस है, ठीक है। अब मैं वाई एक्सिस में लिख रहा हूं, ठीक है, वाई एक्सिस में लिख रहा हूं, ऐसा लिखे एक्स वाई जेड, ऐसा ठीक रहेगा। चलो प्रॉपर ऑर्डर ये ले लेते हैं अपन, इससे कुछ फर्क पड़ता नहीं, लेकिन फिर भी इसको एक्स ले लो, एक्स और फिर ऐसा वाई और वो जेड। ये है जो मैंने ब्लू कलर से बनाया, वो सपोज क्या है, विद्युत तरंग है, और यहां पर मैं ये येलो कलर से बना रहा हूं, ये चुंबकीय तरंग है। तो देखो यहां पर ये जो ब्लू कलर से मैंने यहां पर बनाया, ये इलेक्ट्रिक वेव्स है ई, और ये जो येलो कलर से बनाया गया है ये क्या है, मैग्नेटिक वेव्स है। ये मैग्नेटिक वेव्स है, इसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं किससे, बी से, और दोनों परस्पर लंबवत हैं। और दोनों के मिक्स होने के बाद, दोनों के मिक्स होने के बाद जो आप तरंग देख रहे हो, ये मैं यहाँ पर ग्रीन कलर से यहाँ पर शो कर रहा हूं, ये तो ये जो दिशा है वो क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। ये जो दिशा है वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का डायरेक्शन है, जो कि जेड एक्सिस है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि हम एक्स एक्सिस में विद्युत तरंग को शो करें, वाई एक्सिस में चुंबकीय तरंग को शो करें, तो दोनों के अध्यारोपण के पश्चात जो विद्युत चुंबकीय तरंग बनेगा वह किससे होगा, जेड अक्ष के द्वारा प्रदर्शित होगा, जेड अक्ष में जाएगा। इसमें कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इवन नीट में क्वेश्चन पूछा गया था कि यदि विद्युत तरंग एक्स अक्ष में हो, चुंबकीय तरंग वाई अक्ष में हो, तो विद्युत चुंबकीय तरंग किस अक्ष में होगा, तो जेड में होगा। अब ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा जेड में होगा। यदि यदि विद्युत तरंग जेड अक्ष में हो, चुंबकीय तरंग वाई अक्ष में हो, तो विद्युत चुंबकीय तरंग एक्स अक्ष में होगा।
कहने का मतलब तीनों आपस में लंबवत होंगे, तीनों क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। देखो यदि यह इलेक्ट्रिक है, यह मैग्नेटिक है, तो ये क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होगा। इस प्रकार से वास्तव में इनका जो मिक्सअप होता है, इनका जो हम यहाँ पर सुपर इम्पोजिशन जिसको कहते हैं, अध्यारोपण कराते हैं, वो इस तरह से परस्पर लंबवत होता है। यहाँ पर हम कुछ डायरेक्शन शो के शो करके आपको दिखा रहे हैं। ये देखो, ये दोनों यहाँ पर देखो, दोनों के बीच में नब्बे नब्बे अंश का मैं कोण यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो दोनों क्या होता है, परस्पर लंबवत होता है और इस प्रकार से ये विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न होता है। तो एक बार और ध्यान से सुनो, जब विद्युत तरंग और चुंबकीय तरंग को ज्यावक्री अध्यारोपण से मिलाया जाता है तो इनके अध्यारोपण के पश्चात जो तरंग उत्पन्न होता है उसको विद्युत चुंबकीय तरंग कहते हैं और इसकी दिशा इन दोनों के लंबवत होती है। वो दोनों तो आपस में लंबवत होते ही हैं और इसकी दिशा इनके लंबवत होती है। ठीक है, इस प्रकार से ये इसका डेफिनेशन है। ओके, कोई प्रॉब्लम यहां तक? हाँ, पूरा चैप्टर एक प्लेलिस्ट में तो है, पूरा चैप्टर एक प्लेलिस्ट में है। प्लेलिस्ट आप देखो ध्यान ध्यान से और देख लेंगे अपन उसको। अब इसको मैं देखो, ये एक प्रॉपर स्लाइड से मैं आपको यहाँ पर और बता दूं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, देखो ये जो ग्राफ में आप देख रहे हो विद्युत चुंबकीय तरंग का ग्राफ मैंने यहाँ पर शो किया है, जो मैं अभी आपको पीछे खुद बना के समझाया। क्या है, जब हम उसको खुद ड्रा करके बताते हैं तो प्रैक्टिकली स्टूडेंट उसको ज़्यादा अच्छा समझ पाता है, मुझे मालूम है। उसके बाद भले ही हम आपको उसको स्लाइड बना के इस प्रकार से दिखाते हैं। यहाँ पर देखो कलरफुल स्लाइड से आप देख रहे होगे कि ये है, ये जो आप देख रहे हो रेड कलर से, ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, ब्लू कलर वाला मैग्नेटिक फील्ड है, और यहाँ पर ये एक्स। यहाँ पर इस चित्र में देखो वाई एक्सिस में क्या शो किया गया है, यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर वाई एक्सिस में इलेक्ट्रिक फील्ड को शो किया गया है और जेड एक्सिस में मैग्नेटिक फील्ड को शो किया गया है। इसलिए एक्स एक्सिस में किसको शो किया गया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को शो किया गया है, क्योंकि वो तीसरे अक्ष में होगा। ठीक है, अब हम यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टीज पर स्टडी करते हैं, डिस्कस करते हैं। इस चैप्टर का पहला और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, उनके गुण लिखो। विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, उनके गुण लिखो। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है। कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, इनके गुण लिखो। तो यहाँ पर इसके क्या क्या प्रॉपर्टीज है देखो, एक एक करके मैं इसकी प्रॉपर्टीज को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ओके, तो यहाँ पर आप देखो सबसे पहला प्रॉपर्टी क्या है, विद्युत चुंबकीय तरंगें दोलनी आवेश तथा त्वरित आवेश के द्वारा उत्पन्न होती है। इसका पहला प्रॉपर्टी मैं हाईलाइट करते जा रहा हूं। देखो ये तो विद्युत चुंबकीय तरंग है, वो क्या है, दोलनी आवेश, मतलब जो ऑक्सीलेशन करते हैं, जो चार्ज ऑक्सीलेशन करते हैं, दोलन करते हैं, अथवा त्वरित, या वो त्वरित होते हैं, वो एक्सेलरेट होते हैं, त्वरित होते हैं, उनके द्वारा उत्पन्न होता है। पहला प्रॉपर्टी। ये क्वेश्चन आप 100% प्रिपेयर कर लेना, आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा। विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, उनके गुण लिखो। ये बिल्कुल पेटेंट क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम का, 2 या 3 नंबर का आता है। आपको ये ग्राफ बनाना है, ये वाला ग्राफ बनाना है, या पीछे मैंने आपको ड्रा करके जो आपको समझाया इस तरह से ग्राफ बनाना है, और इसको बनाने के बाद आपको इसका प्रॉपर्टी को लिखना है। इन तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। देखो मैं आपको बताया शुरुआत में कि ये कम्युनिकेशन के काम आता है, मतलब संचार के काम आता है, और संचार के काम आता है वो इसीलिए भी क्योंकि ये निर्वात में भी गमन कर सकता है, इसीलिए हम स्पेस से भी बात कर सकते हैं। ठीक है, हम स्पेस से भी इस इन तरंगों की सहायता से पृथ्वी में बात कर सकते हैं, जबकि और तरंगों को, ध्वनि तरंगों को क्या होता है, माध्यम की आवश्यकता होती है। तो इसको माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। एक एक पॉइंट में आप इसको नोट करते जाओ, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना। इसके बाद देखो, इन तरंगों में विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे के लंबवत होते हैं। अभी मैं आपको ग्राफ में बताया कि विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत होते हैं, माने एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। अरे तो हम ग्राफ में देखे हैं तो विद्युत तरंग और चुंबकीय तरंग क्या होता है, परस्पर लंबवत होता है। फिर देखो संचरण की दिशा भी इसके लंबवत होती है। ठीक है, तो एक बार तीन पॉइंट को मैं रिपीट करता हूं। विद्युत चुंबकीय तरंग दोलनी या त्वरित आवेश होते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र परस्पर लंबवत होते हैं। नेक्स्ट 10 प्रॉपर्टी हैं और आपको इसको याद करना है। इसमें से क्वेश्चन भी आते हैं बोर्ड एग्जाम में। आप 4 से ज्यादा लिखने का जरूरत नहीं है, नंबर के हिसाब से। क्लियर नहीं दिख रहा है? ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी, इन तरंगों की प्रकृति अनुप्रस्थ होती है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। अनुप्रस्थ मतलब ये ट्रांसवर्स होते हैं। देखो प्रकाश तरंगें और विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं, जबकि ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य होती हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी याद रखना। अनुप्रस्थ तरंग का मतलब क्या होता है? अनुप्रस्थ तरंग आपको मालूम है, इस तरह से, इस तरह से जो तरंग संचरण होता है इसको हम अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं।
तो इनका जो तरंग संचरण का जो तरीका है वो अनुप्रस्थ होता है। इन तरंगों में विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र आयामों का अनुपात प्रकाश के वेग के तुल्य होता है। ये महत्वपूर्ण फार्मूला है, C equal to E naught upon B naught होता है, C naught upon B naught होता है। मतलब प्रकाश का जो वेग है वह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के अनुपात के बराबर होता है। उसके बाद देखो, ये तरंगें विद्युत क्षेत्र या चुंबकीय क्षेत्र से विक्षेपित नहीं होती। इससे सिद्ध होता है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों में कोई आवेश नहीं होता। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। ये स्वयं विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र के ज्यावक्रीय मिलन से बनते हैं, लेकिन इनमें स्वयं का कोई आवेश नहीं होता। यदि इनमें आवेश होता तो धन या ऋण प्लेट की तरफ क्या हो जाता, ये आकर्षित हो जाते। तो ध्यान रखना, ये धन या ऋण प्लेट की ओर आकर्षित नहीं होते क्योंकि इनमें कोई आवेश नहीं होता। सभी पॉइंट आपको याद रहना चाहिए। ये तरंगे मुक्त आकाश में प्रकाश के वेग से चलती हैं। जो प्रकाश का स्पीड है three into ten to the power eight metre per second, प्रकाश का जो स्पीड होता है three into ten to the power eight metre per second, इनका भी स्पीड उतना होता है, ठीक है, निर्वात में होता है। इसके बाद इसके द्वारा इसको प्रदर्शित किया जाता है। ये फार्मूला है, कई बार ये नीट में ये क्वेश्चन डायमेंशन फार्मूला में पूछा है, एप्सिलॉन not E not का डायमेंशन फार्मूला में विमी सूत्र में पूछा है, नीट में क्वेश्चन पूछा है डायमेंशन फार्मूला में। इसके बाद देखो, ये तरंगें ध्रुवित होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये पोलराइज होती हैं, ध्रुवित होती हैं। क्यों? क्योंकि ये अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। जो, जो तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं वो ध्रुवित भी होती हैं। आगे मैं आपको समझाऊंगा जब ध्रुवण पढ़ाऊंगा तो कि ध्रुवित क्यों होती हैं। तो विद्युत चुंबकीय तरंगें ध्रुवित होती हैं, और कारण कोई आपको पूछे कि भाई ध्रुवित क्यों होती हैं, इनमें ध्रुवण क्यों होता है, तो क्योंकि ये अनुप्रस्थ तरंग है। जैसे ध्वनि तरंगें ध्रुवित, ध्रुवित नहीं होती, जो साउंड वेव्स हैं उनमें पोलराइजेशन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि वो अनुदैर्ध्य तरंग है। तो ध्रुवण के लिए तरंगों का अनुप्रस्थ होना अनिवार्य है, और हम यहाँ पर देख रहे हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ तरंग होती हैं, इसलिए स्वाभाविक रूप से उसमें ध्रुवण भी होता है। क्लियर? तो दोनों का आपस में संबंध है, जो अनुप्रस्थ होगा वो ध्रुवित भी होगा। तो ये अनुप्रस्थ तरंग है तो इसमें ध्रुवण होता है। इसके बाद हम देखें कि ये तरंगें अपने साथ साथ ऊर्जा का स्थानांतरण करती है। तो मैं आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि actually the work of wave, यदि जो हम बात करें कि भाई तरंग का काम क्या है, तो तरंग का काम ही है ऊर्जा को संप्रेषित करना एक जगह से दूसरे जगह। तो नो डाउट ये भी क्या करते हैं, ऊर्जा को एक स्थान से दूसरे स्थान स्थानांतरित करते हैं। ये तरंगे परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण के गुण प्रदर्शित, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। माने प्रकाश का जितना गुण होता है, प्रकाश के छह गुण होते हैं, अपवर्तन, परावर्तन, वर्ण विक्षेपण, ठीक है। ये वर्ण विक्षेपण बस नहीं होता इसमें, वो उसके स्पेक्ट्रम बनते हैं। हम आगे स्पेक्ट्रम बात, बात करेंगे, कल का क्लास हमारा स्पेक्ट्रम पर ही होने वाला है। तो ये क्या क्या गुण प्रदर्शित करते हैं? ये परावर्तन करते हैं, अपवर्तन करते हैं, व्यतिकरण करते हैं, विवर्तन करते हैं, ध्रुवण करते हैं, तो ये सभी गुण को प्रदर्शित करते हैं। ओके, तो यह है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और उसकी प्रॉपर्टीज, और मैंने शुरुआत में बताया आपको विस्थापन धारा। तो यहाँ तक आपको प्रिपेयर करना है। सबसे पहले नेक्स्ट लेक्चर में हमारा होगा इसके स्पेक्ट्रम, और स्पेक्ट्रम पर हम डिस्कस करेंगे। बहुत छोटा सा चैप्टर है, दो लेक्चर में ये कंप्लीट हो जाना है, लेकिन इसमें से क्वेश्चन आना ही है, इसमें से क्वेश्चन आना ही है, ठीक है। इस वेव्स को उत्पन्न किया जाता है जो, जो हमारा जो माइक्रोफोन होता है उसके अंदर उत्पन्न होता है। जैसे मैं अभी जो मैं बात कर रहा हूं तो माइक के अंदर, मेरे माइक के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स उत्पन्न हो रहा है, तो अभी ध्वनि तरंग को आगे लेके जा रहे हैं। देखो जब आप लास्ट चैप्टर पढ़ोगे ना कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स, हमारे कोर्स का अंतिम चैप्टर है संचार इलेक्ट्रॉनिक। आजकल कई बोर्ड ने उसको हटा भी दिया है, हालांकि मैं पढ़ाऊंगा, कई बोर्ड में है, ठीक है। तो वहां पर हम पढ़ेंगे कि इन तरंगों का आ, मतलब कम्युनिकेशन में, संचार में कैसे प्रयोग होता है। तो वहां पर फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से मॉड्यूलेशन होता है और डीमॉड्यूलेशन होता है। तो जब मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन आप समझेंगे तो वहां पर समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्लियर? स्क्रीनशॉट लेना है इसका, चलिए ले लीजिए, इसका पहले ले लो आप। जेई निकालने के लिए कुछ और स्पेशल थोड़ी होता है भाई, आपको JEE NEET निकालना है तो सबसे पहले आपको बेसिक लेवल से पढ़ाई तो करना ही होगा। लाइफ में कुछ भी बड़ा करने के लिए पहला फंडा होता है बेस क्लियर करना, चाहे पढ़ाई हो चाहे जीवन हो, बेस मजबूत होना चाहिए तभी आप आगे कर पाओगे ना। चलिए ये प्रॉपर्टी भी स्क्रीनशॉट ले लो आप और इसके प्रॉपर नोट्स बना लो, या हमारे application से आप नोट्स डाउनलोड कर लो या नोट्स वहां से बना लो देख के। बिल्कुल धीरज चौरसिया जी, आपके बात को हम पढ़ लिए हैं, उसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। अंतरिक्ष में आवाज को सुनने के लिए, सीधा सीधा आवाज को सुनने के लिए हमको माध्यम चाहिए। तो मान लो दो लोग अंतरिक्ष में आपस में बात कर रहे हैं तो वहां पर आवाज को नहीं सुन सकते, लेकिन यदि हम वहां पर कोई माध्यम उपयोग कर दें तो माध्यम उपयोग करने पर हम सुन, क्योंकि साउंड को ट्रेवल करने के लिए माध्यम चाहिए, लेकिन विद्युत चुंबकीय तरंगों को ट्रेवल करने के लिए माध्यम नहीं चाहिए। इसलिए स्पेस में जब स्पेस साइंटिस्ट आपस में बात करते हैं तो वो उसकी सहायता से बात करते हैं, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की सहायता से बात करते हैं। सामने खड़ा आदमी सामने के आदमी से बात नहीं कर सकता ओपन जैसे हम बात करते हैं, क्योंकि उसके मुंह से साउंड निकलेगा वो ट्रेवल होगा ही नहीं, क्योंकि साउंड के लिए मीडियम चाहिए, विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए माध्यम नहीं चाहिए। ठीक है, okay Ritu Singh, thank you, thank you so much. जब इसके अलग अलग तरंग दैर्ध्य के आधार पर अध्ययन किया गया, जब विद्युत चुंबकीय तरंगों को बनाने के बाद इसकी अलग अलग वेवलेंथ पर, अलग अलग फ्रीक्वेंसी पर इसका जब स्टडी किया गया, तो वैज्ञानिकों ने देखा कि अलग अलग तरंग दैर्ध्य पर ये अलग अलग का नेचर रखता है, अलग अलग बिहेवियर रखता है, उसका अलग अलग प्रॉपर्टी है, उसका उपयोग अलग अलग है। तो इन चीज़ों को तुलनात्मक रूप से फिर हमने पढ़ा कि वास्तव में जब इस तरंग दैर्ध्य का हो तो उस तरंग दैर्ध्य में किस तरह का गुण वो रखता है। तो ये मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ और आपको इसको लर्न करना है। ठीक है, बेसिकली आपको लर्न ही करना है भाई। देखो यहाँ पर मैंने पूरा चार्ट प्रिपेयर कर दिया है आप लोग के लिए और ये मेरे application पर भी आपको मिलेगा। तो यह है विद्युत चुंबकीय तरंगों का स्पेक्ट्रम। विद्युत चुंबकीय तरंगों का स्पेक्ट्रम, इसको मैं वन बाय वन आपको समझाते जा रहा हूँ। देखो सबसे पहले रेडियो तरंग, ये चार्ट को आप ऐसी हल्के में नहीं लेना, ये चार्ट को आप हल्के में मत लेना। इस चार्ट से आज तक नीट में कितने सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। जब भी मैं नीट के लिए गाइड करता हूँ, अपने स्टूडेंट को नीट के लिए मैं गाइड करता हूँ, तो सबको ये जरूर बोलता हूँ कि भाई ये आप पढ़ लेना, आप इसको पढ़ लेना, क्योंकि आप जब तक इसको नहीं पढ़ोगे तब तक आप इसमें से आए हुए क्वेश्चन को आप नहीं बना पाओगे। ठीक है, इसलिए आप लोग को इसको याद करना है भाई। हम्म, यस क्लियर, ओके ओके, वही देख रहा था मैं। हम्म, तो तैयार कैसे करना है, क्वेश्चन कैसे आता है मैं आपको बता दूं। सबसे पहले चार्ट प्रिपेयर करने के पहले हम ये देख लें कि इसमें से प्रश्न कैसे पूछेगा। प्रश्न आपको सीधा सीधा पूछेगा कि कोई तरंग, पहला तो बोर्ड एग्जाम में पूछने का तरीका क्या है कि रेडियो तरंग, <clears throat> इसको अभी मैं जूम करके दिखाऊंगा आपको। रेडियो तरंग किसे कहते हैं, उनके गुण लिखो तथा उपयोग लिखो। तो दो या तीन नंबर का ऐसा छोटा सा क्वेश्चन आता है जो बोर्ड एग्जाम में आता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आता है, इसकी प्रॉपर्टी पर कि कौन क्या करता है, कौन किस तरह का नेचर रखता है, कौन किसके उपयोग में आता है, ये सब पूछा जाता है। ठीक है, तो एक एक करके मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको समझा रहा हूं, देखो ध्यान देना, फिर बाद में हम उसको और एक साथ फिर इकट्ठा कर लेंगे। पहला देखो, पहला जो यहाँ पर तरंग आप देख रहे हो रेडियो तरंगे, रेडियो तरंग तो six into ten to the power two metre से जीरो पॉइंट थ्री मीटर तक का जो तरंग दैर्ध्य का तरंग होता है, वैज्ञानिकों ने देखा कि six point six into ten to the power two metre से जीरो पॉइंट थ्री मीटर तक का जो तरंग दैर्ध्य का तरंग होता है वह रेडियो वेव्स कहलाता है। उसका नाम दिया गया रेडियो वेव। ये आप याद करोगे, मैं आपको शुरू में ही बोल दिया कि भाई इसको आपको याद करना पड़ेगा। इसका आविष्कार मार्कोनी ने किया। प्रीवियस क्लास में मैं आपको चर्चा किया था कि जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बना, जब विद्युत चुंबकीय तरंगों का निर्माण हुआ, तभी कम्युनिकेशन का सिस्टम हमारे सामने आया, जिसमें पहला कम्युनिकेशन का सिस्टम, पहला संचार प्रणाली के लिए जो उपकरण था वो रेडियो था। तो रेडियो सबसे पहले आया, जिसके आविष्कारक का श्रेय मार्कोनी को जाता है। हालांकि मैंने पिछले क्लास में आपसे डिस्कस किया था कि Indian scientist sir J C Bose ने भी एक रेडियो ट्रांसमिशन कलकत्ता में करके दिखाया था, लेकिन वो अप्रूवल नहीं हुआ, वो आगे नहीं बढ़ा, उसको मान्यता नहीं मिली, जो भी उस समय परिस्थिति रही होगी उसके कारण वो आगे नहीं बढ़ा। आज भी वो एक डिस्प्यूटेड मीटर है, आज भी वह एक विवादित मामला है कि हम भारतीय बोलते हैं कि रेडियो का आविष्कारक जेसी बोस को माना जाए। हो सकता है इन फ्यूचर ऐसा कोई बड़ा एविडेंस मिले और वर्ल्ड लेवल पर उसको मान्यता मिले और ये चेंज हो जाए, तब हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी। लेकिन फिलहाल मार्कोनी रेडियो का आविष्कारक हैं, लेकिन इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि जेसी बोस ने भी उस पर वर्क किया था और उस समय कलकत्ता पर उसमें नियर अबाउट 300-400 मीटर के डिस्टेंस पर उन्होंने रेडियो ब्रॉडकास्टिंग करके बताया था। ओके, त्वरित आवेश से उत्पन्न होता है। कल मैं आपको बता चुका हूं कि विद्युत चुंबकीय तरंगों को त्वरित आवेश से उत्पन्न किया जाता है। विवर्तित होना इसका प्रमुख गुण है कि ये विवर्तन होता है। इसमें विवर्तन क्या होता है अपन तरंग के चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। और रेडियो संचार में इसका काम आता है, टेलीविजन संचार में इसका काम आता है। और इसको संसूचन, संसूचक का मतलब होता है कि उसको डिटेक्ट कैसे किया जाता है। संसूचक का मतलब होता है कि कैसे उसको डिटेक्ट किया जाता है। तो डिटेक्ट करना मतलब उसको ग्रह, ग्रहण करना। तो किसके द्वारा किया जाता है? वो एंटीना के द्वारा किया जाता है। ये जो ग्राही एंटीना है उसके। तो देखो एक पॉइंट आपका एक क्वेश्चन बन गया, यह अकेला पॉइंट आपका 3 नंबर का क्वेश्चन बन गया। कैसे? रेडियो तरंग किसे कहते हैं? तो उत्तर में क्या लिखोगे? छह दशम छह गुणी दस की घात दो मीटर से जीरो पॉइंट थ्री मीटर तक के तरंग दैर्ध्य के तरंग को रेडियो तरंग कहते हैं। इसके आविष्कारक कौन है? इसके गुण तथा उपयोग लिखो, ऐसा क्वेश्चन आता है। तो बोलोगे इसके आविष्कारक मार्कोनी है, इसमें विवर्तित होना इसका गुण है, इसको रेडियो संचार में इसका उपयोग किया जाता है, इसको ग्राही एंटीना के द्वारा रिसीव किया जाता है। हो गया।
ये हो गया बोर्ड एग्जाम का। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आता है कि रेडियो प्रसारण के लिए उपयोग किया जाता है, इस तरंग का, इस तरंग का, इस तरंग का, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। इस चार्ट से NEET में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। केवल यह चार्ट को तैयार कर लेने से आपके कितने सारे क्वेश्चन अंदर से कवर हो जाते हैं, इसलिए ध्यान रखना, ये चार्ट भाई आपको याद करना है, ठीक है। ये चार्ट आपको लर्न करना है, इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं, इसको आपको करना ही पड़ेगा, हर एग्जाम में आपको ये काम आएगा। नेक्स्ट देखो सूक्ष्म तरंगे। नेक्स्ट क्या है? सूक्ष्म तरंगे। वैसे थोड़ी राइटिंग यहाँ पर पूरा चार्ट हमको कवर करना है तो इसलिए थोड़ी राइटिंग छोटी दिख रही होगी। वीडियो के क्वालिटी को इंक्रीज करके देखो तो बराबर दिखेगा। दिख रहा है अखिल? वीडियो क्लियर नहीं दिख रहा है। क्वालिटी को 1080 कर लो, क्वालिटी को 1080 कर लो, बेस्ट क्वालिटी पर देखो, क्लियर है? परवेज आप लाइव क्लास में भी आओ और पुराना रिकॉर्डेड भी कवर करो। 360 में भी सही दिख रहा है, ओके वेरी गुड, ठीक, वेरी गुड। मैं पढ़ के सुनाता हूं, नहीं भी दिखेगा। सूक्ष्म तरंगे 0.1 मीटर से 1 मिलीमीटर, ये याद करना सबसे जरूरी है। तरंग दैर्ध्य याद करना सबसे जरूरी है, क्योंकि कई बार एग्जाम में तरंग दैर्ध्य को पूछ देता है, बोर्ड एग्जाम में पूछ देता है इतने से इतने तरंग दैर्ध्य के तरंग को क्या कहते हैं, तो आपको याद तो रखना पड़ेगा ना। तो देखो कैसे कैसे आगे बढ़ते जाता है, 0.1 मीटर से अधिक, फिर 0.1 मीटर से 1 मिलीमीटर तक। तो सूक्ष्म तरंग का आविष्कार हर्ट्ज ने किया, सूक्ष्म तरंग का आविष्कार हर्ट्ज ने किया। विशेष प्रकार के निर्वात ट्यूब की सहायता से इसको उत्पादित किया जाता है। इसके लिए एक विशेष प्रकार का वैक्यूम ट्यूब बनाया गया, निर्वात ट्यूब बनाया गया, उसकी सहायता से इसका उत्पादन हुआ। और संकीर्ण किरण पुंज के रूप में आगे बढ़ता है, इसका गुण है। महत्वपूर्ण बात है रडार प्रणाली दूर संचार और माइक्रोवेव ओवन में। जो माइक्रोवेव ओवन होता है अपने पास, माइक्रोवेव ओवन मतलब जिसमें अपन क्या करते हैं, माइक्रोवेव की सहायता से हम हीट करते हैं, गर्म करते हैं चीज़ों को, उसमें इसका उपयोग होता है। और रडार प्रणाली में ये होता है। और बिंदु संपर्क डायोड, डायोड की सहायता से इसको डिटेक्ट किया जाता है। तो ये हो गया सूक्ष्म तरंग, माइक्रोवेव्स, उसको हम इंग्लिश में बोलते हैं माइक्रोवेव्स, ठीक है। तो ये कहलाता है क्या, सूक्ष्म तरंग।
फ्रीक्वेंसी, अशोक मैंने फ्रीक्वेंसी का इसमें कॉलम इसलिए नहीं बनाया क्योंकि फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है, आपके बुक में होगा लर्न कर सकते हैं, क्योंकि जब परिभाषा हम इसकी बनाते हैं ना तो परिभाषा हम इसके तरंग दैर्ध्य की सहायता से ही बनाते हैं। इतने से इतने तरंग दैर्ध्य के तरंग को हम ये कहते हैं, ये डेफिनेशन में लिखोगे आपको पूरा मार्क्स मिलेगा। फ्रीक्वेंसी बताने की जरूरत नहीं है, आपको फ्रीक्वेंसी बताने की जरूरत नहीं है, आपको उसी से मिल जाएगा। ओके, इसके बाद देखो अवरक्त तरंगे, इंफ्रारेड रेज, तो वन मीटर से seven into ten to power minus seven तक का होता है। ये विलियम हर्शेल ने इसका अवरक्त तरंग, इंफ्रारेड रेज बोलते हैं इंग्लिश में, का आविष्कार किया। गर्म पिंड से इसको उत्पादित किया जाता है। ये उष्मीय प्रभाव प्रदर्शित करता है। धुंध या अंधेरे में फोटोग्राफी, यदि धुंध हो, कहीं पर फाग हो, अंधेरा हो, बहुत डीम लाइट हो, तो वहां पर यदि हमको फोटोग्राफी करना है तो वहां पर फोटोग्राफी करने के लिए ये अवरक्त किरणों का उपयोग किया जाता है। और एक थर्मोपाइल बोलोमीटर, थर्मोपाइल और बोलोमीटर एक उपकरण है। अब यहाँ पर मेरे को आप ये नहीं पूछना कि इससे थर्मोपाइल क्या होता है। थर्मोपाइल एक डिवाइस है जो हीट इफेक्ट पर काम करता है। तो थर्मोपाइल की सहायता से हम क्या करते हैं, इसको डिटेक्ट करते हैं, मतलब थर्मोपाइल की सहायता से हम इसका संसूचन करते हैं, इसको देख पाते हैं या महसूस कर पाते हैं। ठीक है, ये हो गया। अगला देखो दृश्य प्रकाश तरंगे। तो क्या बता रहा था मैं, दृश्य प्रकाश तरंगे, ये वेवलेंथ आप याद कर लेना। न्यूटन ने इसका आविष्कार किया। ये उत्तेजित परमाणु से या सूर्य से उत्पन्न होता है, दृष्टि संवेदन उत्पन्न करता है। वस्तु को देखकर जानकारी प्राप्त करना, वस्तु को देख के किसी भी वस्तु को की जानकारी प्राप्त करना, उसके बारे में स्टडी करने में काम आता है। और इसका संसूचन मानव नेत्र, हम अपने खुले आंख से इसको देख सकते हैं, दृश्य प्रकाश को, विजिबल जो लाइट होता है इसको हम खुले आंख से देख सकते हैं। मानव नेत्र की सहायता से इसको जो देख रहे हैं दृश्य प्रकाश है, वस्तुओं को देखने का काम आता है। इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आता। कुछ कोर्स कम हो गया है लेकिन मैं आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ा रहा हूं, जो कम हो गया है आप माइनस करके पढ़ लो, क्योंकि मेरे चैनल पर मैं उस लेवल पर नॉलेज दे रहा हूं कि कल के लिए बच्चा I I T, JEE, NEET, C U E T के एग्जाम दे तो भी उसको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो आपके बोर्ड में यदि कुछ टॉपिक हटा दिया गया है तो आप उसको मत पढ़ो, क्योंकि ज़्यादा पढ़ा देने से परेशानी नहीं है, कम पढ़ाने से परेशानी है। ज़्यादा को आप कम कर सकते हो, कम को ज़्यादा नहीं कर सकते। मैं ज़्यादा पढ़ा दूं उसको आप काट छाट के कम कर सकते हो, लेकिन कम पढ़ा दूं तो, इसलिए मैं पूरा पढ़ा रहा हूं। बाकी आप लोग अपने सिलेबस के हिसाब से उसको कर लिया करो। ओके, नेक्स्ट है देखो पराबैंगनी तरंग। पराबैंगनी तरंग क्या होता है? ये तरंग दैर्ध्य है इसका, रिटर ने इसका आविष्कार किया था। विशिष्ट प्रकार के लैंप से इसको उत्पादन किया जाता है। प्रकाश विद्युत प्रभाव इसका प्रमुख गुण है, मतलब पराबैंगनी तरंगों की सहायता से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, जो आगे पढ़ोगे अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिया, उस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को क्या करेंगे हम पढ़ेंगे, तो वो ध्यान में रखना किसकी सहायता से होता है, अल्ट्रा अल्ट्रावायलेट रेज।
पराबैंगनी फिंगरप्रिंट खाद्य पदार्थों के परीक्षण में और प्रकाश विद्युत से से नहीं है, वास्तव में सेल है ये। प्रकाश विद्युत सेल की सहायता से इसको डिटेक्ट किया जाता है। प्रकाश विद्युत सेल होता है, ये आगे पढ़ने वाले हो, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ओके, चलो नेक्स्ट, अगला देखो, सात है, सात स्पेक्ट्रम है, सातों को आपको पढ़ना है। एक्स किरणें, एक्स किरणें NEET में सबसे ज्यादा बार पूछा गया है। एक्स किरणों के बारे में सबसे ज्यादा बार पूछा गया है। दस की घात ऋण आठ से दस की घात ऋण तेरह मीटर तक के तरंग दैर्ध्य के परास को हम एक्स किरणें कहते हैं। रोंटजन ने इसका आविष्कार किया था, रोंटजन नामक साइंटिस्ट ने इसका आविष्कार किया था। तीव्रगामी इलेक्ट्रॉनों के बौछार से इसको उत्पन्न किया जाता है। एक्स किरणों को बहुत तीव्रगामी जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनकी बौछार से इसको उत्पन्न किया जाता है। लकड़ी या धातु के आवरण में रखी फोटोग्राफी प्लेट को प्रभावित करता है। फोटोग्राफी आपको मालूम है, एक्सरे, इसी से हम बॉडी का एक्सरे लेते हैं, ठीक है, हड्डियों के पोजीशन को चेंज करते हैं बॉडी के अंदर। और चिकित्सा, चिकित्सा में इसका उपयोग होता है, आपको सबको पता है। और गीगर ट्यूब या आयनीकरण प्रकोष्ठ की सहायता से इसको डिटेक्ट किया जाता है। गीगर ट्यूब बोलते हैं इसे जिसको उत्पादन किया जाता है, ये है। अब देखो गामा किरणें, लास्ट गामा किरणें, इसमें NEET में कई बार एक क्वेश्चन पूछा है, निम्न में से कौन आ, मतलब विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। बहुत मजेदार क्वेश्चन हो जाता है, निम्न में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है करके, और उसमें बीटा देता है, तो बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। अल्फा पढ़े रहते हैं तो उनको लगता है कि बीटा भी है, बीटा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। देखो सबसे पहले आप पढ़े थे क्या, रेडियो तरंग, सूक्ष्म तरंग ये, और लास्ट में आप पढ़ रहे हो क्या, गामा तरंग। तो यहां पर स्टूडेंट को कंफ्यूजन हो जाता है कि बीटा भी होगा, बीटा नहीं है, तो ध्यान में रखना, ठीक है। यह क्वेश्चन NEET में पूछा है, निम्न में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। हेनरी बेकरल ने इसका आविष्कार किया गामा किरणों का, नाभिकीय अभिक्रिया से इसको बताया गया। उच्च विभेदन क्षमता इसका गुण है और कैंसर के इलाज में इसका उपयोग किया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि कैंसर के इलाज में ये काम आता है, ठीक है, तो कैंसर जैसे डिजीज के इसमें इलाज में काम आता है और गीगर ट्यूब के द्वारा इसको डिटेक्ट किया जाता है। तो ये है हमारा, ये हमारा क्या है, इसका स्पेक्ट्रम है। ओके, तो भाई इसको लर्न करना है आपको और कुछ नहीं करना है। देखो इसमें एक छोटा सा टॉपिक होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट, वो पढ़ाना पड़ेगा आप लोग को। <laughs> बचपन से पढ़ते आ रहे हो ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो एक छोटा सा टॉपिक और होता है आपका इस चैप्टर में, ग्रीन हाउस इफेक्ट, पौध घर प्रभाव। ये तो सातवीं आठवीं में पढ़ते होगे आप लोग, बारहवीं क्लास में कौन क्वेश्चन पूछेगा इसमें। पौध घर प्रभाव, पौध घर प्रभाव क्या होता है? जैसे मान लो ये हमारी धरती है और ये आकाश का बॉर्डर है और उसके ऊपर भी हमारा वायुमंडल है, इस प्रकार से। क्लियर? अब इसमें होता क्या है कि जब लाइट रेस अंदर प्रवेश करते हैं, यहाँ पर क्लाउड्स भी बना देता हूं, मान लो आज का बरसात के दिन में ज़्यादा होता है, ये क्लाउड्स हैं, ये बादल हैं, ठीक है। अब यहाँ से होता क्या है कि जब प्रकाश की किरणें आपतित होती हैं, इस पर जब प्रकाश की किरणें आपतित होती हैं इस प्रकार से प्रकाश किरणें आपतित कर दें हम इसमें, ये सूर्य से आने वाली प्रकाश की किरणें हैं और ये प्रकाश की किरणें जब आपतित होती हैं उसके बाद ये धरती से ट्रांसफ़र होकर जब वापस ऊपर जाती हैं पैकेट्स के फॉर्म में, ऊर्जा के रूप में, तो इन पराबैंगनी किरणों का क्या होता है, परावर्तन हो जाता है। कहाँ से परावर्तन हो जाता है? ये ट्रांस, ये गया तो ये परावर्तन, ये जाते हैं ऊपर इस प्रकार से और कुछ वायुमंडल की निचली सतह से और कुछ बादल से टकरा के इस प्रकार से वापस आ जाते हैं। तो ये जब ऊपर जाते हैं और इसके बाद ये टकरा के जब वापस रिटर्न आ जाते हैं तो ये क्या करते हैं, पृथ्वी को गर्म करते हैं, मतलब पृथ्वी को हीट प्रोड्यूस करते हैं। वास्तव में ग्रीन हाउस इफेक्ट जो होता है वह उनके पराबैंगनी किरणों का टकरा के पृथ्वी में पुनः वापस आने और पृथ्वी को वार्म करने, गर्म करने का काम आता है। इसको पौधघर प्रभाव कहते हैं। यदि ऐसा नहीं होता तो अर्थ इतना कोल्ड हो जाता कि यहाँ पर जो बीज हैं, जैसे अभी हम एग्रीकल्चर करने के लिए धान का, गेहूं का जो बीज हम लगाते हैं, तो क्या होता है, यदि वार्मिंग नहीं होता, उसमें गर्मी नहीं मिलता तो वो स्प्राउट नहीं हो सकता।
मतलब वो अंकुरण नहीं हो सकता, उसमें अंकुरित नहीं हो सकता। तो आजकल क्या है, इसको आर्टिफिशियल भी बनाया जाता है। आपने फार्म हाउस वगैरह में बड़े बड़े ग्रीन शेड देखे होंगे, तो बड़े बड़े जो ग्रीन शेड आप देखे होंगे एक्चुअल में ग्रीन हाउस है वो। तो वहाँ पर प्रकाश की किरणें अंदर घुस जाती हैं, लेकिन अंदर घुसने के बाद जब वो बाहर निकलती हैं तो टकरा के वापस आ जाती हैं और उतने एरिया को गर्म रखती हैं। और गर्मी क्यों चाहिए? गर्मी तो गर्मी से हम परेशान होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, गर्मी जरूरी भी है। यदि गर्मी ना हो, आप एक बीज को यदि फ्रिज के अंदर रख दो तो अंकुरण नहीं होगा, वो अंकुरित नहीं होगा। एक मोटिवेशनल बात है ना कि अंकुरित होना है तो आपको गर्मी, ताप, दाब सहना पड़ेगा, आपको सड़ना पड़ेगा, गलना पड़ेगा। जैसे खेत में एक बीज वो सब तकलीफ सहता है तो पेड़ बन पाता है। यदि उसको आप सेफ जोन में रख दो, एक बीज को आप फ्रिज के अंदर रख दो, तो उसमें ज़िंदगी भर अंकुरण नहीं आएगा। वो बीज जब खेत में जाता है, मोटिवेशनल बात है कि जब बीज खेत में जाता है, ज़मीन के अंदर गड़ता है, वो ताप महसूस करता है, वो दाब महसूस करता है, तो उसमें से अंकुरण आता है। हम लोग का लाइफ भी ऐसी होता है, हम लोग का लाइफ भी ऐसी होता है कि लाइफ में यदि हम स्ट्रगल ना करें उस बीज की तरह, तो हमारे में भी उस तरह का प्रोग्रेस, अंकुरण नहीं आ सकता। बस आप सेफ जोन में बैठे रहोगे तो बैठे रह जाओगे। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट एक्चुअल में उस बीज को वो एटमॉस्फेयर देता है जिसके कारण वो अंकुरित हो पाता है। तो आजकल हम लोग फार्म हाउस वगैरह में आर्टिफिशियल ग्रीन हाउस भी इसीलिए तो ऑफ सीजन जो वेजिटेबल्स वगैरह है वो उत्पादन कर पाते हैं, क्योंकि जैसे कुछ वेजिटेबल कुछ स्पेशल सीजन में पैदा होते हैं और पृथ्वी में उस तरह का वातावरण नहीं बन पाता, तो जितने भी ऑफ सीजन प्रोडक्ट हैं वो उस तरह के ग्रीन हाउस से पैदा किया जाता है। ठीक है, तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट है, आप लोग छोटे क्लास में भी पढ़े होंगे और देखे भी होंगे। ठीक है, और कोई बात बताइए, और आप इंतजार करिए प्रकाश के चैप्टर का। अगला चैप्टर हमारा प्रकाश ही होने वाला है। बल्कि आप लोग को एक वर्क दे देता हूं मैं कि टेंथ क्लास में आपने जो प्रकाश पढ़ा, परावर्तन, अपवर्तन, जो भी बेसिक चीज़ पढ़ा, उसको एक बार आप थोड़ा रीड कर लो, क्योंकि उन्हीं चीज़ों का हम अब डिटेल में पढ़ने वाले हैं, उन्हीं चीज़ों को हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हमने स्टेटमेंट को इंग्लिश में भी लिख दिया है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बहुत से इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट भी सॉल्व करते हैं, तो हमने दोनों लैंग्वेज में लिखा है और चॉइस में हिंदी में वही लिखा है जहाँ जरूरी है, बाकी आप लोग समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्न में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है? इसी तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव में या आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसमें से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। चलिए फटाफट आपको आंसर देना है। वॉइस नहीं आ रहा है क्या? वॉइस क्लियर है भाई, आपको प्रॉब्लम होगा।
Which of the following has least wavelength, किसका वेवलेंथ सबसे कम होता है? गामा रेस का, एक्स रेस का, अल्फा रेस का, बीटा रेस का। मैं आपको बोला था कि सभी क्वेश्चन चार्ट से होते हैं, सभी क्वेश्चन चार्ट से मिल जाता है आंसर। क्या सही आंसर इसका बताइए। तो इसका राइट आंसर है ए, गामा किरणों का सबसे कम होता है, गामा किरणों का सबसे कम होता है। ठीक है, इतना याद नहीं रखोगे कैसे चलेगा। नेक्स्ट, थ्री मेगाहर्ट्ज आवृत्ति वाली विद्युत चुंबकीय तरंग निर्वात से एप्सिलॉन इक्वल टू फोर वाले परावैद्युत माध्यम में प्रवेश करती है, तब तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति दोनों अपरिवर्तित रहेंगे। तरंग दैर्ध्य दुगना हो जाएगा किंतु आवृत्ति अपरिवर्तित रहेगी। तरंग दैर्ध्य दुगना तथा आवृत्ति आधी हो जाएगी। पढ़ो सभी ऑप्शन को, इसमें क्या होगा ये आप बताओ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए ठीक, इसका राइट आंसर होगा डी। इसका राइट आंसर होगा डी। इसका एक्सप्लेनेशन कैसा है ध्यान से समझना थोड़ा। देखो क्या होता है, एन का जो फार्मूला है इसके लिए, तो n equal to root of epsilon upon epsilon naught होता है। ये फार्मूला आप नया बता रहा हूं आपको। एन इक्वल टू होता है root of epsilon upon epsilon naught, that equal to under root of epsilon का वैल्यू यहाँ पर दिया है कितना, फोर, और वायु या निर्वात के लिए उसका वैल्यू वन होता है, दैट मीन्स इसका वैल्यू हो जाएगा टू, इस प्रकार से। अब जब एन का वैल्यू पता चल जाता है तो यहाँ से हम लेमडा निकालते हैं, माध्यम का तरंग दैर्ध्य। तो माध्यम का जो तरंग दैर्ध्य होता है जिसको हम लेमडा डैश कहते हैं, वह लेमडा अपॉन एन के बराबर होता है। जो माध्यम का नया तरंग दैर्घ्य होगा वह लेमडा अपॉन एन के बराबर होता है। तो लेमडा का वैल्यू यहाँ पर तो हम लेमडा ही रखेंगे और एन का वैल्यू टू, मतलब ये क्या हो जाएगा लेमडा बाई टू। इस प्रकार से ऑप्शन में हमारा दिया हुआ है तरंग दैर्ध्य आधा हो जाता है और आप आवृत्ति अपरिवर्तित रहता है, क्योंकि माध्यम चेंज होने से माध्यम परिवर्तन का आवृत्ति पर कोई परिवर्तन नहीं, प्रभाव नहीं पड़ता। ये आप नोट करके लिख रखना, माध्यम परिवर्तन से आवृत्ति का कोई संबंध नहीं है, ठीक है, इसलिए आवृत्ति पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ओके, तो इसका एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन देखो, गामा किरणें, एक्स किरणें तथा पराबैंगनी किरणों की आवृत्ति क्रमशः ए, बी और सी है। गामा किरणें, एक्स किरणें तथा पराबैंगनी किरणों की आवृत्ति क्रमशः ए, बी, सी है, तो इसमें से कौन सा रिलेशन सही है? The frequency of gamma rays, X rays and ultraviolet rays A, B and C. Then अब आपको गामा किरण का, एक्स किरण का और पराबैंगनी किरण का आवृत्ति पता होना चाहिए।
कौन सा ऑप्शन सही है इसका बताओ। इसका आंसर है ए। इसका आंसर है A, A greater than B greater than C. मतलब सबसे ज्यादा किसका होता है? गामा किरण का, उसके बाद एक्स किरण का, और फिर सब इसमें तीनों में सबसे कम ही है। तो ये ऑप्शन सही ऑप्शन है, याद रखना। ये सब आपको टेबल याद करने से इसका आंसर दे सकते हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में ओजोन की परत लाभदायक है क्यों? वायुमंडल में जो ओजोन लेयर है वो हमारे लिए लाभदायक होता है, किस लिए होता है बताओ। क्या सही आंसर है? ए। ये क्या करता है? पैगनी, पराबैंगनी किरणों को रोकता है, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रेस को ये रोकता है। ग्रीन हाउस प्रभाव को क्यों रोकेगा? वो तो अच्छा है। ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण क्या है? Infrared rays, ultraviolet rays, X rays और रेडियो वेव्स। क्या रीजन है इसका बताइए। हम्म, क्या कारण है इसका? मिल गया आंसर आप लोग को, अल्ट्रावायलेट रेस और रक्त किरणें। तो बस ऐसी क्वेश्चन है इसमें, इसके सब क्वेश्चन ऐसी हैं। देखो ये विद्युत चुंबकीय तरंग की चाल निम्न में से किसके अनुदिश होती है? विद्युत चुंबकीय तरंग की चाल किसके अनुदिश होती है बताओ। विद्युत चुंबकीय तरंगों की चाल किसके अनुदिश होती है, मतलब किस दिशा में होती है? The speed of electromagnetic waves is along which of the following. आप लोग को ग्राफ बना के बताया था मैं। बी, वेरी गुड, बी इसका सही आंसर है बी, ई क्रॉस बी, ये sorry E cross B, B cross E नहीं होता, ध्यान रखना, ई क्रॉस बी होता है हमेशा। क्लियर? तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में बस ऐसी एमसीक्यूज बनते हैं थ्योरेटिकल टाइप के। ये देखो, निम्न में से किसका तरंगदैर्ध्य न्यूनतम है? सबसे कम तरंगदैर्घ्य किसका है बताओ। ये क्वेश्चन तो करा चुका मैं अभी ना, ये तो हो गया, डबल डबल रिपीट हो गया। ये गामा रेस, ये तो हो गया। निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है?
निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग को पढ़ाते समय मैं डिस्कस किया था कि कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। पढ़ाते समय मैं डिस्कस किया था, बताइए फटाफट। निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? ऐसी क्वेश्चन आता है, इसमें स्टूडेंट फंस जाते हैं। <laughs> इतना आसान क्वेश्चन है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की स्पेक्ट्रम में देखो, ये नहीं मिलेगा आपको, ये विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, बाकी सब हैं। थर्मल रेस भी है, थर्मल रेस मतलब उष्मीय विकिरण होता है, और गामा रेस भी है, एक्स रेस भी है, सब हैं। बीटा रेस क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स नहीं है। ठीक, वेरी गुड, बहुत लोग का अप्रोच है, अच्छा है। नेक्स्ट देखो, मानव शरीर से निकलने वाले विकिरण के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ह्यूमन बॉडी से जो विकिरण निकलता है, ये क्वेश्चन नीट 2003 में आया था। मानव शरीर से जो विकिरण निकलता है उसमें से कौन सा कथन सही है, बताइए। ह्यूमन बॉडी से जो रेडिएशन होता है वो क्या होता है? ओह, इसका आंसर है सी। इसका जो उत्सर्जन है अवरक्त क्षेत्र में होता है, इंफ्रारेड फील्ड में होता है। ठीक है, the emitted radiation fall on infrared region, उत्सर्जित विकिरण अवरक्त क्षेत्र में होता है। यदि लैम्डा we, lambda x और लैम्डा एम क्रमशः दृश्य प्रकाश, एक्स किरणों और माइक्रो तरंगों के तरंग दैर्ध्य को व्यक्त करें तो इसमें से कौन सा कथन सही है बताओ। इसमें से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। जिन लोग लेट में ज्वाइन किए हैं पीछे से तैयारी करो, ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग को ही बताना है। क्या आंसर होगा? चार्ट से देखिए आप। हम्म, क्या होगा आंसर? मैं बताऊं आंसर, आप लोग बताओगे कौन सा आंसर सही है। आप क्रम को खोजो। पहले तो माइक्रो का सबसे कम होता है, यदि हम कम के रूप में बात करें तो माइक्रो, उससे फिर, उससे फिर अधिक होते जाता है एक्स, और उससे फिर अधिक होता है, बढ़ते क्रम में लिख रहा हूं, फिर किसका होता है? दृश्य का, बढ़ते क्रम में। तो सबसे ज्यादा के रूप में अपन देखें तो gamma V is greater than gamma X is greater than gamma M, ये होना चाहिए, gamma V gamma X gamma M. तो डी इसका सही ऑप्शन होना चाहिए। चार्ट को आप लोग नाम से याद रखो, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये कॉम्पिटिटिव में पूछने लायक क्वेश्चन है। तो चार्ट को आप क्रम से याद रखो, ठीक है। सही आंसर डी होगा ना अंकित? बहुत कंफ्यूजन वाला है, क्या आंसर सही होगा? चार्ट से टेली करो। <laughs> चार्ट से टेली करो। सबका तरंग दैर्ध्य आप लोग को याद करने बोला हूं ना मैं, सही है? किसी को डी ऑप्शन के साथ में कोई आपत्ति है? कुछ स्टूडेंट लेट में क्लास ज्वाइन किए हैं, कुछ बीच में एंटर किए हैं। अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब आपको मैं प्रकाश स्टार्ट करूंगा, क्योंकि प्रकाश बिल्कुल नया टॉपिक है जिसका पीछे के चैप्टर से कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ physics का एक तरह से दूसरा ब्रांच स्टार्ट होगा, इलेक्ट, लाइट, तो लाइट का हम क्लास स्टार्ट करेंगे, वहाँ से आप शुरू से उसको समझ सकते हैं, ठीक है। इसके एमसीक्यूज वगैरह करते हैं, पूरे चार्ट पर बेस्ड है इसका क्वेश्चन। बस ये क्लास में आपको इसलिए लिया था कि आपको पता चले कि इस चैप्टर से एमसीक्यू बनते कैसे हैं, कहाँ कहाँ से कैसे क्वेश्चन आता है। Okay okay, thank you, thank you so much.